BJP से डरने वाला और RSS समर्थक करार दे दिया। सवाल यह है कि राहुल के निशाने पर आखिर कांग्रेस के कौन नेता हैं? कांग्रेस के सोशल मीडिया सेल के वॉलंटियर्स को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने कहा, बहुत लोग हैं जो डर नहीं रहे हैं, वो कांग्रेस के बाहर हैं, वो सब हमारे हैं, उनको अंदर लाना चाहिए और जो हमारे यहाँ डर रहे हैं उन्हें बाहर निकालना चाहिए। राहुल ने कहा कि अगर RSS के हो तो जाओ, भागो, मजे लो, जरूरत नहीं है तुम्हारी, हमें निडर लोग चाहिए, ये हमारी विचारधारा है। इस दौरान राहुल गांधी ने पार्टी से बाहर जाने वाले नेताओं पर हमला करते हुए कहा कि जिन्हें डर लग रहा है वो जा सकते हैं। ऐसे में अब सवाल ये उठ रहे हैं कि राहुल गांधी ने ये तीखा हमला किस पर किया है? क्या वो कांग्रेस नेतृत्व को चुनौती देने वाले जी ट्वेंटी थ्री के नेताओं को पार्टी छोड़कर जाने के लिए कह रहे हैं, या फिर उनके निशाने पर राहुल गांधी के वो करीबी दोस्त हैं जो कि प्रधानमंत्री मोदी के सिपाही हो गए हैं? इसके अलावा भी कई सवाल उठ रहे हैं कि क्या राहुल गांधी अपने ही नेताओं पर भरोसा नहीं करते? RSS से संबंधित राहुल गांधी के बयान में आखिर मायने क्या हैं, ये भी आज समझने की कोशिश करेंगे। संघ में जाने की सलाह देकर राहुल किस पर निशाना साध रहे हैं, वो जो पार्टी छोड़कर चले गए हैं या जो पार्टी में रहकर विरोध कर रहे हैं? दरअसल साल 2019 की हार के बाद से कांग्रेस में सियासी नूरा कुश्ती लगातार हो रही है, लेकिन सवाल यही है कि राहुल गांधी के करीबी पार्टी छोड़ क्यों रहे हैं? पार्टी छोड़ने वालों में सबसे बड़ा नाम ज्योतिरादित्य सिंधिया का है, जो संसद से सड़क तक राहुल गांधी के साथ रहते थे। सिंधिया मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस का चेहरा थे, लेकिन कांग्रेस ने उनकी अनदेखी की और कमलनाथ को सीएम की कुर्सी पर बैठा दिया। इसका नतीजा ये हुआ कि ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस की सरकार को गिराकर BJP के रथ पर सवार हो गए। सिंधिया के बारे में राहुल गांधी कह चुके हैं कि सिंधिया कांग्रेस में रहते तो जरूर सीएम बनते। कांग्रेस के दूसरे नेता हिमंता बिस्वा शर्मा का पार्टी छोड़ने का नतीजा असम देख ही रहा है। अब सवाल यह है कि राहुल किसे पार्टी से हटाने में लगे हैं, किसे संघ और BJP के करीब समझते हैं? तो कई सवाल हैं जिनका जवाब आज ढूंढने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ दो खास मेहमान जुड़ रहे हैं। मेरे साथ BJP से।